महिंद्रा ट्रॉक एंड बस ने नई फ्यूरियो रेंज का इंटर्मीडियेट कॉमर्शियल वीकल्स को भारत में लॉंच कर दिया कमपनी ने अपनी नई ट्रॉक रेंज को जिलाई 2018 में ही पेश कर दिया था अब कमपनी ने इसकी आधिकारिक विकली का एलान कर दिया है 12 टन वाली फ्यूरियो की पुने एक्स शोरून कीमत 17.4 पांच लाक रुप्य है नई महिंद्रा फ्यूरियो रेंज को महिंद्रा की स्वामित्व वाली इटेलियन डिजाइन हाउस पिनन फेरिना ने तयार किया है इससे पहले कमपनी ने बताया था कि वो इंटेर्मीडियर ट्रॉक्स की नई रेंज पर 600 करोड रुप्य का निवेश कर रही है नई महिंद्रा फ्यूरियो रेंज पर साल 2014 सेकंड डेवलप्मेंट चल रहा था इस पर करीब 500 इंजिनियर्स की टीम काम कर रही थी इसमें 180 सप्लायर्स शामिल हैं फ्यूरियो रेंज को कमपनी के पिने के चाकन प्लांट में बनाया गया है भारतिय बाजार में इसका मुकाबला आइचर और टाटा मोटर जैसी दिगजों से होगा नई महिंद्रा फ्यूरियो ट्रक्स में पावर के लिए कमपनी का नया मरी टेक डीजेल इंजिन लगाया गया है इसका इंजिन 2400 RPM पर 138 DHP की मैकसिमम पावर और 500 Nm की पीक टॉप जैनरेट करता है इसका इंजिन महिंद्रा की फ्यूरियो स्मार्ट तक्नीक से लेस है जिससे इंधन की बचचत होगी इसके अलावा इसमें मल्टी मोट स्विच दिये गए हैं इसका नया इंजिन काफी हलका है और इसका लो फ्रिक्शन इधन की बचचत करने में मदद करता है कमपनी का दावा कम RPM पर यह ज्यादा टाग देगा कमपनी के मुताबिक यह ट्रक शहर के अंदर और शहर के बाहर दोनों के लिए एक पफेक्ट विकफला बनेगी हाला कि अभी इसका इंजिन BS-4 नॉम्स पर काम कर रहा है लेकिन आने वाले समय में कमपनी इसमें BS-6 का विकलत देगी कमपनी की तरफ से बताया गया है कि इस ट्रक का करीब एक हजार बार पफॉर्मेंस टेस्ट किया गया है महिंद्रा इस पर पांच साल या पांच लाग किलोमीटर की वाड़ी और पांच साल या पांच लाग किलोमीटर की AMC मेंटेनेंस गांटी दे रही है